नमस्कार दर्शकों, मैं डॉक्टर हिया अग्रवाल, फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट, Neelkanth IVF Jodhpur से। आज हम बात करेंगे कि IVF में भ्रूण ट्रांसफ़र के बाद कैसे उसको सफल बनाया जा सकता है और क्या चीज़ों का ध्यान रखना होता है। अक्सर दंपति जब सामान्य रूप से गर्भधारण नहीं कर पाते हैं तो उनको IVF की सलाह दी जाती है। IVF की पूरी प्रक्रिया कराने के बाद जब उसका आखिरी स्टेप भ्रूण ट्रांसफ़र करने के बाद महिलाओं को काफ़ी स्ट्रेस रहता है और वो ये जानना चाहती हैं कि वो ऐसा क्या कर सकती हैं या फिर क्या अवॉइड कर सकती हैं जिनसे उनका ट्रांसफ़र सफल हो सके। तो पहले मैं उनको ये बताऊंगी कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप स्ट्रेस ना लें। जितना आप स्ट्रेस लेंगी उससे आपके ट्रांसफ़र की रिज़ल्ट पे कोई फ़र्क पॉजिटिव होने का नहीं होगा बट और नेगेटिव होगा, क्योंकि जब आप स्ट्रेस लेते हैं तो बॉडी में ऐसे हार्मोन उपत निकलते हैं जिनसे ट्रांसफ़र की सक्सेस पे इफ़ेक्ट हो सकता है। तो स्ट्रेस कैसे अवॉइड कर सकते हैं? अगर आप काम करती हैं तो काम पे ध्यान लगाएं, अगर आप घर के काम करते हैं तो घर के कामों में अपना ध्यान बटाने की कोशिश करें, म्यूज़िक सुनें, कोई ऐसी हॉबी या पेंटिंग, थोड़ा डांसिंग, लाइट डांसिंग अगर आपको पसंद है तो उन सब चीज़ों के बारे में आप कर सकते हैं। कोई किताब पढ़ना पसंद है तो वो आप कर सकते हैं। इन सब चीज़ों से आपका ध्यान इस ट्रांसफ़र की सफलता से थोड़ा हटेगा तो आप इतना स्ट्रेस नहीं लेंगे और आपकी सफलता होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Embryo Transfer होने के बाद चौदह दिन के बाद उसका रिज़ल्ट आता है, जो या तो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट या नियम आम तौर से ब्लड टेस्ट से पता किया जा सकता है। इन चौदह दिन में स्ट्रेस के सिवाय भी ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो महिलाओं को काफ़ी सवाल से पूछी जाती हैं कि हम ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। उसमें सबसे पहली चीज़ होती है कि हम ट्रैवल कर सकते हैं कि नहीं। तो Embryo Transfer के एक के बाद एक या दो दिन तक हम नॉर्मली महिलाओं को रेस्ट करने के लिए कहते हैं। उसके बाद आप चाहें तो ट्रेन से, बस से, एरोप्लेन से सबसे ट्रैवल कर सकते हैं, पर सबसे जो सेफ़ ट्रैवल होता है, कोई किसी भी ट्रैवल में कुछ अनहोनी होने के चांसेस हमेशा रहते हैं, तो इसलिए सबसे सेफ़ ट्रैवल करने के लिए हम ये कहते हैं कि अगर आपको शॉर्ट डिस्टेंस ही जाना है तो आप अपने खुद के व्हीकल से अरेंज करके जाएं तो बेटर है। दूसरा सवाल उनका होता है कि क्या हम इंडियन टॉयलेट यूज़ कर सकते हैं, क्या हम ज़मीन पे बैठ सकते हैं। तो इंडियन टॉयलेट में पर से एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जब ट्रांसफ़र के बाद प्रेगनेंसी आने से पहले आप बिल्कुल इंडियन टॉयलेट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कब्ज़ की परेशानी है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लें और अगर कब्ज़ को ठीक करें ताकि कब्ज़ से कोई प्रॉब्लम ना आए। वैसे इंडियन टॉयलेट से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, सफलता में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
दूसरी चीज़ कि हम नीचे बैठ सकते हैं। हम नॉर्मली मरीज़ों को ज़्यादा झुकने के लिए मना करते हैं, बट वो आप आराम से नीचे बैठ सकती हैं। आप चाहें तो नॉर्मल बिस्तर या कुर्सी पर भी बैठ सकते हैं, पर नीचे बैठने से सफलता पर कोई असर नहीं आता है। तीसरी चीज़ जो हमसे वो पूछते हैं कि खाना क्या खाएं, क्या पोषण लें हम, तो किसी भी कुछ खाने से इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, पर अगर आप बाहर का खाएंगी, जैसे मौसम ने, और अगर बाहर का स्पाइसी फूड खाएंगे तो दवाइयाँ होती हैं Embryo Transfer के बाद। स्पाइसी खाने से उसमें और एसिडिटी होने के चांसेस होते हैं और बाहर का खाने से आपको इन्फेक्शन हो सकता है, जिसके कारण आपको या तो दस्त लग सकते हैं या बुखार आ सकता है और उनकी वजह से Embryo Transfer की सफलता में प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए महिलाओं को हमेशा यही कहा जाता है कि ट्रांसफ़र के बाद आप घर का बना पौष्टिक खाना खाएं, ड्राई फ्रूट्स खाएं, अच्छे फल सब्जियां खाएं, वो सबसे अच्छा आहार होता है किसी भी महिला को जिनको गर्भधारण करने की प्रयास कर रहे।